Good morning student. Class first, chapter eleven, subject व्याकरण, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो आइए बच्चे, बच्चों समझते हैं इसके बारे में। नीचे दिए गए चित्रों को देखकर और समझिए। तो समझते हैं, रामू लकड़ी काटता है, वह लकड़हारा है। मेरी माताजी बच्चों को पढ़ाती हैं, वह वे शिक्षिका हैं। वह कपड़े की सिलाई करता है, वह दर्जी है। वह जूते की सिलाई करता है तो वह मोची है। हम अपनी बात को अनेक शब्दों में ना कहकर अपितु एक शब्द में कह सकते हैं। आगे ऐसे ही शब्द दिए जा रहे हैं जिनका उपयोग अनेक शब्दों सब अनेक शब्दों के स्थान पर किया जा सकता है। यानी कि इसमें बच्चों क्या बताया गया है कि हमें जैसे हमने ये लिखा, हमने जैसे ये वर्ड, ये सेंटेंस है, वह कपड़े की सिलाई करता है, यह ना बोलकर हम सीधे बोल दो कि वह दर्जी है। वह लकड़ी काटता है तो हम ये ना बोलकर सीधे बोल दें कि वह लकड़हारा है। जो पढ़ाता है तो वो कौन होता है? शिक्षिका होती है, यानी शिक्षक होता है। और जो हमारे जूतों की सिलाई करता है उसे हम क्या कहते हैं? मोची। यानी कि इतना बड़ा सेंटेंस ना बोलकर हम केवल एक ही वर्ड में उस चीज़ को डिस्क्राइब कर सकते हैं, यानी उस हम उस वर्ड को उस जो सामने वाला व्यक्ति है उसकी पर्सनैलिटी को समझा सकते हैं। तो बच्चों आइए देखिए, अभी यहाँ पर कुछ अनेक शब्द दिए हुए हैं, उनकी एक शब्द बताए हुए हैं। जैसे कि आपने एफ ए फर्स्ट में भी पढ़ा है, एफ ए सेकंड में, एफ ए थर्ड में। तो एक बार मैं आपको ये समझा देती हूँ। जहाँ हम पढ़ते हैं पाठशाला, जो देश विदेश घूमता हो पर्यटक, जो खेती करता हो किसान, जो कपड़े धोता हो धोबी, जो पढ़ता है शिक्षक, जंगल में रहने वाला जंगली, जो ईश्वर को मानता हो आस्तिक, जो रोगी का इलाज करता हो चिकित्सक, शाक खाने वाला शाकाहारी, जो मिट्टी के बर्तन बनाता हो कुम्हार, मास में एक बार होने वाला मासिक, जो व्यक्ति कपड़े बुनता है जुलाहा, जो पढ़ता हो पाठक, जो पढ़ा लिखा ना हो अनपढ़, नगर में रहने वाला नारिक नागरिक, जो कविताएं लिखता हो कवि, जो गांव में रहता हो ग्रामीण, मांस खाने वाला व्यक्ति मांसाहारी। यानी कि इन सब की, जैसे आपने देखे इतने बड़े बड़े सेंटेंस लिखे हुए हैं, उनका इतना बड़ा ना बोलकर हम इसको हम एक ही शब्द में अपनी बात को समझा सकते हैं। तो बच्चों आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। Okay, thank you students.